हो या ख़ास मौका हो, बिना मिठाई के तो अधूरी सी लगती है। अपनी खुशी को ज़ाहिर करने का इससे आसान तरीका नहीं है। लेकिन बाज़ार में काफ़ी महंगे दामों में ये मिठाइयाँ मिलती हैं, वो भी मिलावटी। तो घर में एक कप बेसन से ये मुंह में घुल जाने वाली बर्फ़ी आज हम घर पर ही बनाएंगे। यहाँ पर हमने दो चम्मच बड़ा घी ले लिया हुआ है, एक छोटा कप हमने यहाँ पर बेसन ले लिया हुआ है। घी अच्छा सा मेल्ट हो जाएगा, फिर उसमें हम बेसन को ऐड करेंगे और धीमी आंच पर इसे पकाएंगे। बहुत हाई फ्लेम नहीं करेंगे, नहीं तो ये जलने लगेगा। और एकदम बाज़ार जैसे दानेदार बने, इसीलिए यहाँ पर मैंने एक चम्मच यहाँ पर बारीक वाली सूजी डाली है। आप सूजी के बिना भी ये बहुत ही आसानी से बर्फ़ी बेसन की बना सकते हैं। इसे डालेंगे तो काफ़ी ये दानेदार होगा। तो इसे हमें पाँच मिनट तक धीमी आंच पर अच्छे से पकने देना है। आप देख रहे होंगे पहले हमारे बेसन का कलर और आपका बेसन का कलर। तो गैस की फ्लेम को बंद करेंगे, कंटिन्यू उसे चलाते रहेंगे, नहीं तो नीचे से कढ़ाई गरम रहेगी, जल जाएगा। यहाँ पर हमने पौना कप कढ़ाई में शक्कर लिया है, आधा कप हम यहाँ पर पानी डालेंगे और अच्छे से इसे पकाएंगे दस मिनट के लिए। और इसमें आप चाहें तो इसमें केसर डाल सकते हैं एक दो तार, और नहीं तो इसे में आप इलायची डाल सकते हैं। इस तरीके से चेक करेंगे, एक हल्का सा पतला तार बन रहा है तो हमें ऐसा ही चाशनी चाहिए। अब गैस की फ्लेम को बंद करेंगे और जो हमने बेसन का बनाकर रखा है उसमें ऐड करेंगे। मीडियम फ्लेम पर हम इसे अच्छे से चाशनी के साथ मिलाएंगे इस तरीके से। ध्यान रहे कि इसे कंटिन्यू चलाना है, नहीं तो नीचे से जलने लगेगा। इस तरीके से हमें पकाना है। आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर रेसिपी थोड़ी सी भी अच्छी लगती हो तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर किया कीजिए, जिससे कि मुझे मोटिवेशन मिलता है। यहाँ पर ये अच्छे से सूख गया है तो हमने थोड़ी सी इलायची ऐड कर दी है, इससे इसका काफ़ी अच्छा टेस्ट आएगा। और आप देख रहे होंगे तो ये एकदम दानेदार बन गया है। तो हमें कंटिन्यू दो मिनट के लिए और इसे पकाना है। तो इस तरीके से हमें गैस की फ्लेम को बंद करते हुए इसे कंटिन्यू चलाते रहना है, जिससे कि ये अंदर जले नहीं, नहीं तो इसके तले में हल्का हल्का सा कढ़ाई गरम है, जलने लगेगा। ये देखिए कितना अच्छा सा इसका एक टेक्सचर आया है। यहाँ पर हम इसी तरीके से इसे कंटिन्यू चलाते रहेंगे।
धीरे धीरे ये ठंडा हो गया है और देख रहे होंगे तो एक जगह पे अच्छे से आ गया है, तो हमें ये वेट नहीं करना है। अब इसे दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र करना है और इसे कंटिन्यू अच्छे से मिलाना है और डायरेक्ट इसे जिस बर्तन में आप बनाना चाहते हैं बर्फ़ी, उसमें हल्का सा घी लगा दें, इससे आसानी से ये निकल जाएगा। नहीं लगाएंगे तब भी हमने काफ़ी घी का इस्तेमाल किया है, ये आसानी से निकल जाएगा। तो हमें इस तरीके से बर्तन में सेट कर लेना है। ऊपर से थोड़े से मैंने काजू से इसे डेकोरेट किया है। आपके पास जो भी ड्राई फ्रूट है आप उससे इसे डेकोरेट कर सकते हैं। और 10 या 15 मिनट के लिए आप इसे फ्रिज में रखेंगे तो अच्छे से सेट हो जाएगा, नहीं तो बाहर 2 घंटे के लिए रख दीजिए, ये सेट हो जाएगा। आप कोई काम कर रहे हैं बना कर रखिए। आप रक्षाबंधन पर इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए। बहुत ही कम सामग्री में ये झटपट से बनकर तैयार होती है। कोई ये भी नहीं बता पाएगा कि आपने इसे बेसन से बनाया है। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही अच्छे से ये बनती है। तो ये देख रहे होंगे इसका एक स्ट्रक्चर कितना प्यारा सा स्ट्रक्चर आया है, एकदम मुंह में घुल जाने वाली ये बर्फ़ी बनकर तैयार हो गई है। I hope आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर कीजिए। ए यहाँ पर हमने प्लेटिंग कर दी है। थोड़े से मैंने यहाँ पर नारियल की बुरादे से इसे डेकोरेट किया हुआ है। I hope आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ।